Unites का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Unites का अर्थ होता है कि यूनाइट करता है या करती है, यानी कि यूनाइट का इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही, she, it या सिंगुलर 3rd person के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग इसके साथ एस लगाते हैं जिससे Unites बनता है। और Unites का अर्थ होता है कि यूनाइट करता है या करती है। और यूनाइट करने का अर्थ होता है जुड़ना, एकजुट, एक साथ काम करना या उगना, सम्मिलित हो जाना, एक होना, एक करना, जोड़ना, मिलना, सटाना, सम्मिलन करना या मिलकर काम करना। तो Unites का मतलब हुआ कि जुड़ता है या जुड़ती है, एकजुट होता है या होती है, एक साथ काम करता है या करती है, या इसी तरीके से मिलकर काम करता है या करती है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि लकड़ी का एक टुकड़ा दो भागों को जोड़ता है तो आप कहेंगे a piece of wood unites the two parts, a piece of wood unites the two parts. या अगर आप ये कहना चाहें कि एक विशेष बंधन हमारे दोनों देशों को जोड़ता है तो आप कहेंगे a special bond unites our two countries, a special bond unites our two countries. या अगर आप ये कहना चाहें कि ऑक्सीजन हाइड्रोजन के साथ मिलकर पानी बनाती है तो आप कहेंगे oxygen unites with hydrogen to form water, oxygen unites with hydrogen to form water.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।